सो हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूँ शानदार होंगे, जानदार होंगे। MPSET UGC NET की एक और क्लास में आप लोग का स्वागत है। ये जो क्लास होने वाली है वो MPSET UGC NET को टारगेट करके की जा रही है, जिसमें आप लोग को मैं यूनिट वन पढ़ा रहा हूँ। एलिजाबेथन एज के जो राइटर्स हैं, ड्रामाटिस्ट हैं, पोएट हैं, उनको मैं बता रहा हूँ। चलिए अच्छे से पढ़ते हैं, ध्यान से पढ़ते हैं। और कल मैंने आप लोग को यूनिट वन पढ़ा दिया था, ठीक है। सॉरी विलियम शेक्सपियर के कुछ बेसिक जो कॉन्सेप्ट है वो मैंने आपको बता दिए थे। आज मैं विलियम शेक्सपियर के ऊपर ही कुछ सोनेट्स की चर्चा मैं करने वाला हूँ, ठीक है। तो चलिए स्क्रीन में आपको शो हो रहा होगा, ठीक है। सभी good evening, good evening Nidhi ji, good evening all of you, Anamika ji, Rohini ji, Jyoti ji, सभी को गुड इवनिंग। चलिए तो स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। डियर स्टूडेंट्स, कल हमने शेक्सपियर को पढ़ा था, कुछ सोनेट, कुछ चीजें मैंने आपको बता भी दी थी। उसमें मैंने आपको कुछ वीडियो बताए थे कि इन वीडियो को आप लोग देख लीजिएगा, क्योंकि उसमें भाई बहुत सारे वीडियो हैं, तो आपके पास एक हफ्ते का समय है। एक हफ्ते में आप लोग उसको कम से कम दो बार देख लीजिएगा, ठीक है। उससे क्या होगा कि आपकी जो स्ट्रेंथ है, जनरली वहीं से क्वेश्चन आते हैं, मैकबेथ से हो गया, हेमलेट से हो गया, है ना, यहाँ से ज्यादा क्वेश्चन आते हैं। और कुछ एक दो वीडियो मैंने आप लोग को ग्रुप में भी शेयर की थी अपनी, उनको भी आप लोग देख लीजिएगा, टेम्पेस्ट वगैरह की, ठीक है। तो यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं, तो आपसे अगर आता है तो बन जाएगा क्वेश्चन, ठीक है। चलिए आज हम लोग पढ़ने वाले हैं विलियम शेक्सपियर के कुछ सोनेट्स को, जिससे क्वेश्चंस आते हैं। जनरली ये जो सेक्शन है वैसे ये पोएट्री सेक्शन है, ठीक है। तो आप लोग अगर सोचे कि ये अभी पढ़ रहे हैं, फिर यूनिट टू और थ्री में भी ये पढ़ेंगे, तो ये फिर आप नहीं पढ़ पाएंगे, ठीक है। तो बहुत सारी चीजें जैसे आपकी यूनिट वन में है ना, वही चीज यूनिट टू में भी है, थ्री में भी है, फोर में भी है। तो आपको मैं कंबाइन चूंकि पढ़ा रहा हूँ यूनिट वन से यूनिट फोर, तो ये बहुत सारी चीज आपको क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। तो सोनेट, जो सोनेट ऑफ शेक्सपियर है, इसको मैं आप लोग को बता रहा हूं, ठीक है। तो Shakespeare published 154 sonnet originally published in 1609 in quarto quarto folio by Thomas Thorpe, expected to be written during 150, uh, 1592 to 98, ठीक है। यहाँ पे जो क्वेश्चंस आते हैं ना, वो यहाँ पे इससे आएगा, ठीक है। इतनी लाइन को आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। ये जो मैं आप लोग को बता रहा हूँ, इसमें क्या मैंने बताया कि शेक्सपियर ने लगभग 154 सोनेट को क्या किया था, पब्लिश कराया था, ठीक है। और वो कब पब्लिश कराया था, तो 1609 पे कराया था थॉमस थॉर्पे द्वारा क्वार्टोफोलियो एडिशन पे, ठीक है। तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा 154 सोनेट पब्लिश हुई थी, ठीक है। कहाँ पे हुई थी, तो क्वार्टोफोलियो एडिशन से हुई थी। किसने की थी, तो भैया थॉमस थॉर्पे ने की थी। कब की थी, तो 1609 पे। मतलब ये लाइन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है जो आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। आगे चलते हैं।
आगे जो लाइन है वो ये है कि sonnet 138 and 144 had previously published in 1599 Miss Miss Cecily the Passionate Pilgrims anthology. यहाँ पे मैं आप लोग को बता दूं कि यहाँ पे जो सोनेट नंबर वन, जैसे 154 सोनेट थी ना, सोनेट 1, सोनेट 2, सोनेट 10 ऐसे करके, तो जो सोनेट नंबर आपकी 138 थी और 144 थी वो जो है 1599 पे क्या हो चुकी थी, ऑलरेडी क्या हो चुकी थी, पब्लिश्ड हो चुकी थी, ठीक है। तो ये आप लोग को ध्यान रखने की ज्यादा आवश्यकता नहीं है, ज्यादा पूछा नहीं जाएगा, ठीक है। आगे चलते हैं, जो नेक्स्ट लाइन है, the first 17 sonnet are called procreation sonnet, these are addressed to a young man urging him to marry and have children in order to immortalize his beauty by passing it to the next generation, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि जो स्टार्टिंग की जो 17 सोनेट्स हैं, ठीक है, 17 सोनेट को प्रोक्रिएशन सोनेट्स कहा जाता है, प्रोक्रिएशन सोनेट कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? तो ये एक युवक को संबोधित करके बनाई गई हैं, ठीक है, एक युवक को जो अपनी सुंदरता को अगली पीढ़ी तक पहुंचाकर उसे अमर बनाने के लिए उससे शादी करने और बच्चे पैदा करने का आग्रह कर रहा है, ठीक है। मतलब एक ऐसी, एक ऐसे यंग मैन की कहानी है भैया कि वो क्या कर रहा है, एक मतलब एक सुंदर लड़की से प्यार करता है, उससे शादी करना चाहता है, उससे आगे की वो अपनी जनरेशन देखना चाहता है, ठीक है। तो ये पूरी जो कहानी है, जो स्टार्टिंग जो 17 सोनेट है वो केवल इसीलिए इसको प्रोक्रिएशन सोनेट कहा जा रहा है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, ये लाइन थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, ऐसा क्वेश्चन आएगा कि स्टार्टिंग 17 सोनेट किससे, किस चीज के लिए, किस चीज को एड्रेस करती है, तो बता दीजिएगा यंग मैन को करती हैं, ठीक है, मैरिज के लिए, चिल्ड्रंस के लिए, ठीक है, नेक्स्ट जनरेशन के लिए। तो इस तरह से आप इसको थोड़ा सा पढ़ सकते हैं, ठीक है। अच्छा, मैं आपको जो 154 सोनेट है ना वो किस तरह से डिवाइडेड है, किस चीज के लिए डिवाइडेड है, वो मैं आपको बता रहा हूं ध्यान से। तो फर्स्ट 17 सोनेट हो गई, अब सोनेट नंबर 18 से लेकर ट्वेंटी, वन ट्वेंटी सिक्स जो सोनेट है वो फेयर यूथ सोनेट कहलाएंगी। कैसी सोनेट कहलाएंगी? फेयर यूथ सोनेट कहलाएंगी, ठीक है। आगे चलते हैं। The other sonnet express the speaker's love for a young man brood upon loneliness, death and the transitions of life, ठीक है। तो यहाँ पे जो 18 से 126 सोनेट है उसके बाद की जो सोनेट है, जो अन्य सोनेट है, एक युवा व्यक्ति के प्रति वक्ता के प्रेम को क्या करता है, दिखा रहा है। मतलब एक युवक है, एक यंग कोई व्यक्ति है, उसके ऊपर उसके प्यार के, उसकी प्रेम को क्या कर रहा है, दर्शा रहा है। फिर उसका अकेलापन आया, फिर मृत्यु आया, फिर जीवन में चिंता, देखिए मतलब सिंपल सी बात है, एक व्यक्ति क्या होता है, पहले यंग होता है, ठीक है, जब यंग रहेगा तो प्यार मोहब्बत चीजें रहेंगी, उसके बाद क्या होगा, उसके बाद बूढ़ा होगा, ठीक है, फिर हम सफर नहीं होगा तो अकेलापन होगा, देन मृत्यु होगी। तो वही उसी तरह शेक्सपियर ने इसमें क्या किया है, चीजों को आ, बताया है। क्योंकि देखिए शेक्सपियर जब यंग थे उनका बढ़िया शादी वगैरह उनकी हुई, ठीक है, देन उनकी मैरिड लाइफ अच्छी नहीं थी, ठीक है, उनका बच्चा भी बीच में छोड़ के चला गया क्योंकि एक्सपायर हो गया था लगभग 1600 के आसपास, और उनके पिताजी भी, तो वो अकेलेपन में आ गए। देन उनकी बाद में मृत्यु भी हो गई, मृत्यु हो गई बीमारी के कारण। तो ये चीज़ आप लोग को ध्यान रखनी है, ठीक है, ज़्यादा इंपॉर्टेंट लाइन नहीं है। From sonnet 1 to 126 are probably dedicated to Mister W H William Herbert, Earl of Pembroke, और Henry Wriothesley, Earl, uh, Earl of Southampton. Wriothesley is also the dedicated of Shakespeare's poem Venus and Adonis and Rape uh, of Lucre. ठीक है, तो यहाँ पे मैं आप लोग को बता दूं कि जो सोनेट 1 से लेकर 126 में जिस नवयुवक की बात की जा रही है या जिस व्यक्ति की बात की जा रही है, तो आपको जान लीजिए उनका नाम क्या है भैया, तो उनका नाम है डब्ल्यू विलियम हर्बर्ट, ठीक है। और एक व्यक्ति और हैं, एक एक तो और नहीं है, इन्हीं का अथवा नाम कौन सा है, हेनरी ब्रिस्टोसली, ठीक है। तो ये दो नाम आपको एक ही नाम याद रख लीजिए, चाहे विलियम हर्बर्ट, ठीक है। तो ये चीज आप लोग ध्यान रखिएगा, इन्हीं के ऊपर, इन्हीं व्यक्ति के ऊपर पूरी जो है कहानी, पूरी सोनेट जो है 126 सोनेट लिखी गई है, ठीक है। और इसी की जो चर्चा है विलियम शेक्सपियर ने अपने वर्क किसमें, अपने पोयम जो है वीनस एंड एडोनिस और रेप ऑफ लुक्री में भी की हुई है, ठीक है। तो ये चीज लाइन थोड़ा सा अच्छी है, इसलिए इसको ध्यान रखिएगा कि पूछ लेगा कि 1 से लेकर 126 तक जो पोयम है विलियम शेक्सपियर की या जो वर्क है उसमें सोनेट है, उसमें कौन, किस व्यक्ति की बात की जा रही है भैया, वो डब्ल्यू एच है। और डब्ल्यू एच मतलब क्या हुआ, तो विलियम हर्बर्ट हुए, ठीक है। इनको अर्ल ऑफ पेम, पेम्ब्रुक भी कहते हैं, ठीक है। तो ये चीज आप लोग ध्यान रखिएगा, पेम्ब्रुक। आगे चलते हैं। From 127 to 152 are dedicated to Dark Lady. In sonnet 114, she is desired as my, uh, my female evil and my bed angel. She is uh, identified as Aline Florio or Lucky Lucy Morgan, um, a fallen woman, also uh, called Lucy Negro और इमिलिया, ठीक है। तो यहाँ पे ये बोल रहे हैं कि प्रयास कर रहे हैं कि 127 से लेकर 152 तक की जो सोनेट्स हैं, ठीक है, उसमें जो लड़की है उस कौन है, वो डार्क लेडी के नाम से क्या किया गया है, समर्पित किया गया है, मतलब डार्क लेडी किसी को कहा गया है, ठीक है। डार्क लेडी जो है वही डार्क लेडी है जो वन 114 मतलब 114 में आ, मेरी महिला दुष्ट, मतलब कह सकते हैं माई फीमेल एविल, ठीक है, जो माई फीमेल एविल के नाम से 114 सोनेट में जिन्होंने विलियम शेक्सपियर ने जिनका जिक्र किया था वही डार्क लेडी हैं, ठीक है। कौन डार्क लेडी? जो 114 में ऑलरेडी क्या है, आ, मेरी आ, क्या कह सकते हैं माई फीमेल एविल के नाम से जानी जा रही है या माई बैड एंजल के नाम से जानी जा रही है, वही लड़की जो है 127 से 152 तक का क्या कर रही है, नेतृत्व कर रही है, जिसका नाम क्या है, डार्क लेडी के नाम से जाना जा रहा है, ठीक है। She is identified, identified as Aline Florio और लूसी मॉर्गन, ठीक है। और उसी पहचान जो है एलाइन फ्लोरियो नाम की लड़की या फिर लूसी मॉर्गन नाम की लड़की के रूप में की जा रही है। मतलब ये जो डार्क लेडी है, जो माई फीमेल एबिल है, जो बैड एंजल है, वो और कोई नहीं, वो कौन है, एलाइन फ्लोरियो है, ठीक है। या फिर आप उसे लूसी मॉर्गन के नाम से भी जान सकते हैं। और जो क्या है, बहुत गिरी हुई महिला है, बहुत गिरी हुई महिला है, ठीक है, जिसको आप लूसी नेग्रो के नाम से भी जान सकते हैं, ठीक है, या अमीलिया के नाम से जान सकते हैं। मतलब ये जो डार्क लेडी है, जो माई फीमेल एबिल है, जो माई बैड एंजल है, ये और कोई नहीं, वो Aline Florio, Lucy Lucy Morgan, Lucy Negro और एमिलिया है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं डियर स्टूडेंट्स। यहाँ पर these sonnets are called dark lady sonnets. The poet speaks of a mysterious and beautiful mistress who has black hair and raven black eye, ठीक है। अब यहाँ पे वही जो ब्लैक लेडी, जो डार्क लेडी है, उसका जिक्र जो है और ज्यादा किया जा रहा है, ठीक है। उसके बारे में क्या बताते हैं कि इस सोनेट को जो डार्क लेडी सोनेट कहा जाता है, मतलब ये जो सोनेट्स है ना, इसको डार्क लेडी सोनेट भी कहा जाता है। 127 से 152 तक की जो सोनेट्स हैं उनको डार्क लेडी सोनेट कहा जाता है। The poet speak of a mysterious and beautiful mistress, ठीक है। पोएट क्या कहते हैं, पोएट ये कहते हैं कि वो जो लड़की है ना डार्क लेडी, वो रहस्यमय और सुंदर सुंदर बात करने वाली है, सुंदर दिखती है, ठीक है। उसके बाल कैसे हैं तो भैया काले हैं और काले ही आंखें हैं, ठीक है। तो इसलिए उसने काले बाल काली आंखें मतलब डार्क लेडी। जनरली इंग्लैंड में कैसे बाल होते हैं, ब्राउनिश एकदम सफेद टाइप के, थोड़ा सा एकदम ब्राउन टाइप के, वहां पे काले बाल दिख जाए मतलब आश्चर्य हो जाए, इसलिए उसने उनका नाम डार्क लेडी रख दिया गया, ठीक है। चलिए, तो बात समझ में आई होगी आप लोग के। Sonnet number 153 and 154, these two sonnets are dedicated to Cupid, god of love, ठीक है। यहाँ पे सोनेट नंबर 153 और 154 में दो सोनेट ऐसी हैं जिसमें प्रेम के देवता कामदेव को समर्पित किया गया है, ठीक है। यहाँ पे ध्यान रखिएगा, गॉड ऑफ लव जो है, जो क्यूपिड हैं, वो कौन है, क्यूपिड मतलब कामदेव, ठीक है। कामदेव मतलब आप जानते हैं जिनकी पत्नी रति है, ठीक है। सिंगार जिनका, सिंगार का क्या होता है, स्थायी भाव रति होता है ना, मतलब बहुत सुंदर। तो जो प्यार के देवता हैं वो कौन है, गॉड ऑफ लव।
अगर मान लीजिए कि जब शंकर जी ने भगवान भोलेनाथ ने उनको भस्म कर दिया था तो सब लोग क्या हो गए थे, बेहाल हो गए थे, है ना। तो वो चीज है, इसलिए उनका होना बहुत जरूरी है। किसका? कामदेव का, ठीक है। Rhyming scheme of all student all sonnet क्या है भैया? A B A B C D C D E F E F G G, मतलब जितनी भी सोनेट 1 से 154 तक की मैं बात कर रहा हूं ना, वो राइमिंग स्कीम उसकी क्या है? तो भैया A B A B C D C D E F E F G G. और ये किस सोनेट का, किस तरह की सोनेट है? तो भैया ये सब शेक्सपियरियन सोनेट है या इंग्लिश सोनेट आप कह सकते हैं, ठीक है। चलिए सोनेट नंबर 99 कंटेंट 15 लाइन। अब देखिए ये स्पेशल चीज मैं आप लोग को बता रहा हूं कि जो सोनेट नंबर 50 99 है, मतलब निन्यानवी जो सोनेट है वो उसमें 15 लाइन है। जनरली सोनेट में 14 लाइन होती हैं, लेकिन जो 99 नंबर सोनेट है उसमें कितनी लाइनें हैं? तो 15 लाइन है। तो ये आपको एक अच्छा फैक्ट मिला होगा क्योंकि ये परीक्षा में पूछा जा सकता है, ठीक है। राइमिंग स्कीम भी पूछी जा सकती है, ये भी आपको बननी चाहिए, ठीक है। और सोनेट नंबर 153, वैसे तो मैंने आपको जो बताया है कि सोनेट नंबर 1 से 17 किसके ऊपर बेस्ड है, ये आप नोट कर लीजिएगा कहीं पे, ठीक है। फिर आपको क्या बनना चाहिए कि 18 से लेकर 120 सोनेट जो है वो क्या कहलाती है? तो फेयर यूथ सोनेट कहलाती हैं, ठीक है। अगर ओवरऑल 1 से लेकर 126 तक की सोनेट में जो जिस व्यक्ति का, जिस यंग व्यक्ति का नाम लिया जा रहा है वो कौन है? तो भैया विलियम हर्बर्ट है, ठीक है। इनको इस नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। और फ्रॉम सोनेट नंबर 127 से 152 तक की जो सोनेट है उसे डार्क लेडी सोनेट भी कह सकते हैं, या माई फीमेल एबिल भी कह सकते हैं, या बेड एंजल भी कह सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से इन चीजों को आप लोग को बनना चाहिए, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं डियर स्टूडेंट्स, मजा आया आपको पढ़ के सुन के। ये कुछ विलियम शेक्सपियर की सोनेट है जहां से क्वेश्चन एग्जाम में आते ही आते हैं, ठीक है। तो सभी लोग को वो चीजें बननी चाहिए, ठीक है। चलिए आगे चलें। सर जी प्लेज एंड अनामिका कुछ क्वेश्चन पूछ रही हैं। सर जी प्लेज एंड ट्रेजेडीज में राइटिंग ईयर्स में 1 ईयर का डिफरेंस है, एक्चुअल में राइटिंग ईयर क्या है प्लेज के सब जगह सर्च करने पर फिक्स ईयर नहीं मिल रहे हैं, ऐसा क्यों? हाँ, इसका इसलिए नहीं मिल रहा क्योंकि जो लिखने वाला था उसने तो बताया नहीं था कि मैं कब लिख रहा हूँ, ठीक है। वो तो लिख करके कुछ पब्लिश कर दिया, कुछ निपट गए, मतलब एक्सपायर हो गए, जैसे विलियम शेक्सपियर ही थे तो उनके जो चीजें हैं वो बाद में पब्लिश हुई, ठीक है। तो जब पब्लिश की गई तो उनको किस किसी चीज में लिखा रहता है कि डेट, अगर डेट लिखी है तो कंफर्म डेट आ गई, अगर डेट नहीं लिखी हुई है तो फिर क्या हुआ, जो पब्लिशर है वो अंदाजन डेट बता देता है कि भैया इसकी जो डेट है राइटिंग डेट ये रही होगी इसकी, ठीक है। तो इसलिए आपको कई तरह के लोग जो हैं अलग-अलग बता देते हैं, लेकिन पब्लिशिंग डेट अगर आपको पता है तो बहुत अच्छा है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। बहुत ज्यादा इसमें राइटिंग डेट और उसमें मत जाइए क्योंकि एक दो क्वेश्चन आपको मिलेंगे, तो जनरली आप पब्लिश डेट अगर पता कर पा रहे हैं तो बहुत अच्छा है, ठीक है। और अगर किसी चीज की मैं जो डेट बता रहा हूं आपको तो वो आप पढ़ते चलिए, परफेक्ट है, ठीक है। बहुत इसमें डेट वोट में परेशान मत रहिएगा, ठीक है, क्योंकि डेट के चक्कर में पता चला आपने अपना पूरा नुकसान कर लिया और भी जो आप पढ़ सकते थे, ठीक है, और पता चला जब एग्जाम में आए तो आपसे डेट भी याद नहीं रही, ठीक है। तो बहुत ज्यादा डेट में मत पढ़िए, कुछ डेट पढ़े रहिएगा जो इंपॉर्टेंट वर्क्स हैं, ठीक है, बाकी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, चलते रहिए, पढ़ते रहिए। जैसे ये मैंने आपको बता दिया कि ये पब्लिश कब हुई थी, तो 1609 पर क्वार्टोफोलियो एडिशन, एडिशन पे 154 सोनेट इनकी क्या होती, पब्लिश हुई थी। अब देखिए तो यहाँ पे लिखी कब गई, तो ये यहाँ पे डेट लिखी गई, तो इसको आप बस याद कर लीजिए, ज्यादा आपको पढ़ने की आवश्यकता उसमें नहीं है, ठीक है। चलिए तो अब देखिए क्या होता है डियर स्टूडेंट्स कि कुछ सोनेट्स हैं जो आपसे पूछ लिया जाता है कि भैया सोनेट नंबर फर्स्ट कौन सी है, किस नाम से है, ठीक है, सोनेट नंबर टू कौन सी है, सोनेट नंबर 18 कौन सी है। तो जो इंपॉर्टेंट सोनेट है जो आपसे परीक्षा में पूछी जाती हैं या पूछी गई हैं वो सोनेट मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूं, ठीक है। और उनको अगर आप याद कर पाए, लर्न कर पाए तो बहुत अच्छा है, ठीक है। जैसे फर्स्ट सोनेट, फर्स्ट सोनेट क्या है, तो फर्स्ट सोनेट की जो लाइन है, जब जब फर्स्ट सोनेट का क्या है टाइटल है, वो क्या है, from fairest creature we desire increase, ठीक है। ये क्या है आपका सोनेट नंबर वन है विलियम शेक्सपियर की, ठीक है। ये जो सोनेट है इसे क्या है, ये फर्स्ट सोनेट प्रोक्रिएशन में आएगी। प्रोक्रिएशन मैंने आपको बताया था ना, प्रोक्रिएशन मतलब जो सोनेट नंबर वन से सेवनटीन तक की सोनेट जो है प्रोक्रिएशन सोनेट कहलाती है, ठीक है। तो जो सोनेट नंबर वन है ना वो प्रोक्रिएशन सोनेट कहलाएगी, ठीक है, क्योंकि वन से सेवनटीन तक सोनेट जो है प्रोक्रिएशन कहलाती है। These sonnet the these sonnets the poet pursues her friend Mr. W.H. to start a family so that his beauty can live on to the next generation through his children, ठीक है। तो जो सोनेट वन है वो क्या कहलाएगी, ये सोनेट में कवि जो है ना अपने एक मित्र हैं, कौन, डब्ल्यू एच, जिनके बारे में मैंने आपको ऊपर बताया था, ठीक है, विलियम हर्बर्ट, ठीक है, को एक परिवार शुरू करने के लिए प्रेरित कर रहे हैं कि भैया आप भी एक शादी कर लीजिए, आप भी क्या कर लीजिए, आगे बढ़िए, ठीक है। ऐसा प्रेरित कर रहे हैं विलियम शेक्सपियर अपने एक मित्र को जिसका नाम डब्ल्यू एच है, ठीक है, ताकि उसकी सुंदर बच्चों के माध्यम से अगली पीढ़ी का जीवन चलता रहे, ऐसा कुछ वो कहना चाह रहे हैं। नेक्स्ट जनरेशन में उनके बच्चे बच्चे हो जाएं, ऐसा वो चाह रहे हैं सोनेट नंबर वन में। कौन, विलियम शेक्सपियर, किसके लिए, डब्ल्यू एच के लिए। डब्ल्यू एच कौन, विलियम हर्बर्ट, मैंने आपको बताया था ना विलियम हर्बर्ट, या उनको आप हेनरी रिस्टोसली भी बोल सकते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं, सोनेट नंबर 18 आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। 18 सोनेट क्या है, shall I compare thee to a summer's day, ठीक है, shall I compare thee to a summer's day, ठीक है। तो ये इसका क्या है, ये इसकी आ, कह सकते हैं आप आ, वो है आ, क्या कहते हैं, टाइटल है, ठीक है। अब इसमें in this sonnet he desired the young man great beauty and suggest that, uh, his poetry is, uh, eternal and end with saying that as long as there are people who can still read the sonnet, the young man's beauty will still be there, ठीक है। मैं आप लोग को बता दूं कि आपको टाइटल याद होना चाहिए, जो चीजें मैं आपको बता रहा हूं ना, जैसे ये सोनेट नंबर 1, तो इसका टाइटल याद होना चाहिए और इसके बारे में थोड़ी सी अगर जानकारी है तो बेस्ट है, ठीक है। क्वेश्चन ऐसा भी आ सकता है कि प्रोक्रिएशन सोनेट कौन सी होती हैं, सोनेट 1 से 17 या 18 से 126 या 127 से 152 या 153 और 154, तो इस तरह से आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है या फिर किसी तरह से भी क्वेश्चन बन जाएगा। तो जो चीजें मैं आपको बता रहा हूँ उसको अच्छे से पढ़ते चलिएगा, ठीक है, इससे क्वेश्चन बनेंगे। चलिए, तो क्वेश्चन नंबर 18 क्या बोलता है, तो भैया इसकी जो टाइटल है वो है shall I compare thee to a summer's day, ठीक है। अब इसमें क्या है, तो इस सोनेट में उन्होंने एक युवक है, युवक कौन, वही उनका डब्ल्यू एच, ठीक है, कि महान सुंदरता का वर्णन किया है, उसकी मतलब सुंदरता का वर्णन किया कि भैया तुम बहुत सुंदर हो, और उसको एक सजेशन देते हैं। सजेशन क्या देते हैं, सजेशन ये देते हैं कि उनकी जो कविता है वो शाश्वत है, शाश्वत मतलब जो हमेशा रहेगी। और यह कहते हैं कि, कहते हुए समाप्त करते हैं कि जब तक ऐसे लोग हैं जो सोनेट पढ़ सकते हैं तब तक युवक की सुंदरता बनी रहेगी। मतलब ये, ये कहना चाह रहे हैं कि वो जो सुंदरता उन्हें वर्णन किया उस पोयम में, उस लड़के की, ठीक है, और अपने दोस्त की, तो वो उसकी सुंदरता तब तक बनी रहेगी जब तक ये सोनेट लोग पढ़ते रहेंगे। तो जैसे अपन लोग ने पढ़ा ना, तो आज पता चला कि डब्ल्यू एच व्यक्ति जो है बहुत सुंदर थे, ठीक है, ठीक है, तो उनके मित्र थे डब्ल्यू एच, ठीक है। तो ये चीज आज हमने पढ़ा, मतलब आज भी हम उस उस व्यक्ति की सुंदरता का क्या कर रहे हैं, जिक्र कर रहे हैं। और यही चीज किसने कही थी, विलियम शेक्सपियर ने कही थी अपने सोनेट नंबर 18 में कि तुम जो दोस्त हो मेरे बहुत सुंदर हो और तुम्हारी जो ब्यूटी है ना वो तब तक बनी रहेगी जब तक लोग इस सोनेट को पढ़ते रहेंगे, ठीक है। Shakespeare's gay attitude is revealed in this sonnet, ठीक है। तो यहाँ पे जो शेक्सपियर का जो आ, मतलब यहाँ पे ऐसा लगता है कि जैसे शेक्सपियर जो रहे होंगे गे टाइप के रहे होंगे। गे टाइप मतलब एक जैसे अब मेल होता है, फीमेल होता है और एक तीसरा जो जेंडर होता है उसे आप बोल सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं डियर स्टूडेंट्स, सोनेट नंबर 30 की बात करते हैं, ठीक है। तो सोनेट नंबर 30 क्या है, तो when to the seasons of sweet silence thought, ठीक है। ये सोनेट नंबर क्या है, 30 है। तो उसका टाइटल है क्या, when to the sessions of sweet silent thought, ठीक है। इसमें क्या इन्होंने किया है, तो भैया in this sonnet, in this sonnet poet in, uh, enumerates the sorrow and uh, losses in his life. The poet realized that the memories of his friend offer comfort to him from past sparrow, ठीक है।
सोनेट नंबर थर्टी में क्या आता है, तो भैया मीठे मौन विचार, मतलब ये ऐसा है कि एक सोनेट में, इस सोनेट में कवि ने अपने जीवन के दुखों और उससे जो हानि हुई है, दुख और हानियों को गिनाया है कि भैया मेरे जो, मेरे जी, मेरे जी, मेरे जीवन में ये दुख है, ये लॉस है, मैं ये नहीं कर पाया, ठीक है, वही एहसास इन्होंने अपनी इस सोनेट में कराया है, ठीक है, किसमें, सोनेट नंबर थर्टी में, ठीक है। इसके आपको ये लाइनें याद होनी चाहिए अच्छे से कि सोनेट नंबर एटीन कौन सी है, सोनेट नंबर थर्टी कौन सी है, ठीक है, उसका टाइटल क्या है, और साथ में उसके बारे में अगर थोड़ा बहुत आपको पता हो तो वो बहुत बढ़िया है, ठीक है। सोनेट नंबर थर्टी थ्री की बात कर रहे हैं, ध्यान दीजिएगा, मैं पूरी बहुत ज्यादा आप लोग को नहीं बताने वाला, कुछ ही चीज बताने वाला हूँ। सोनेट थर्टी थ्री क्या है, तो भैया full many a glorious morning have I seen, ठीक है। इसका क्या मतलब हुआ, तो भैया इसका मतलब ये हुआ कि मैं, मैंने बहुत सारी शानदार सुबह देखी है, ठीक है, full many a glorious morning have I seen, मैंने बहुत शानदार सुबह देखी है। ऐसा कौन कह रहा है, तो भैया हमारे विलियम शेक्सपियर बोल रहे हैं, ठीक है। In this, in, uh, this poem is about to loss of a loved one, मतलब ये किसी से प्यार करते थे और वो लॉस हो गया, ऐसी, ऐसी इस, इस चीज को वो बताना चाह रहे हैं, ठीक है। आगे चलते हैं सोनेट नंबर 140, uh, 104 पे कि to me fair friend you never can be old, ठीक है। ये क्या कहना चाह रहे हैं कि मेरे लिए निष्पक्ष, निष्पक्ष मित्र तुम कभी बूढ़े नहीं हो सकते, ठीक है। ये अपने दोस्त को ये बोल रहे हैं डब्ल्यू एच को कि तुम कभी बूढ़े नहीं हो सकते हो, ठीक है। इस सोनेट में इन्होंने जिक्र क्या किया है, तो ये मैं आपको बता देता हूँ कि जिक्र क्या करना चाह रहे हैं ये सोनेट नंबर 154 पे, सॉरी 154 नहीं 104 पे। इस सोनेट में शेक्सपियर एक व्यक्ति को दूसरे व्यक्ति के प्रति प्रेम व्यक्त कर रहे हैं, मतलब ये अपना जो लव है वो एक्सप्रेस कर रहे हैं उस व्यक्ति के साथ, डब्ल्यू एच के साथ, ठीक है। और इसमें क्या दिखाते हैं, तो प्रेमी की नजर में प्रेमिका की सुंदरता कैसे नहीं बदलती, मतलब जो एक लवर, एक मतलब लवर्स होते हैं ना, मेल फीमेल, तो जो आ, क्या ये कहना ये चाह रहे हैं कि वो ना हमेशा सुंदर है, ऐसा ये कहने का प्रयास कर रहे हैं, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं dear students. O thou my lovely boy who in thy power, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करने की बात कर रहे हैं, तो भैया 126 में ये बता रहे हैं, ये जो है it is, it is in the form of 12 line consist for 6 rhyming couples, ठीक है। मतलब यहाँ पे जो कपलेट्स हैं, कपलेट्स सॉरी कपलेट्स लिखा है, कपलेट्स जो हैं वो 6 राइमिंग है, ठीक है। मतलब जैसे हम फोर फोर के राइमिंग होता है ना, जैसे A B A B B C B C C D C D, तो यहाँ पे जो राइमिंग हो रही है वो छह छह एक चीज की कपलेट की राइमिंग हो रही है, ठीक है। Seems about anticipating the death of a fair youth, ठीक है। Seems about anticipating the death of a fair youth. The fam-, the famous expression sickle over appears at the end, ठीक है। तो यहाँ पर जो सोनेट नंबर 126 में ये क्या है, वो बात कर रहे हैं कि प्रसिद्ध व्यक्ति सिकल आवर अंत में प्रकट होती है, मतलब कुछ अपना दुख प्रकट कर रहे हैं, ये बस वही चीज है, ठीक है, और कुछ नहीं। हाँ, ये वो बता रहे हैं अपने जो, जो उसके, उनका जो फ्रेंड है डब्ल्यू एच, जो बहुत ही सुंदर है, फेयर है, यंग है, उसकी डेथ के बारे में वो सोचकर क्या कर रहे हैं, थोड़ा सा दुख हो रहा है उनको कि मतलब ये कहीं अगर नहीं रहा तो क्या होगा मेरा, ठीक है, ये चीज वो सोच रहे हैं, ठीक है। सोनेट नंबर 130 की अगर हम बात करें डियर स्टूडेंट्स, तो इसमें, इसमें 130, अ, में क्या है, तो my mistress eye are nothing like the sun, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बोलने का प्रयास कर रहे हैं कि मेरी जो मालकिन की आँखें हैं वो सूरज जैसी नहीं है, चंद्रमा जैसी होंगी, इसलिए ऐसी बात कर रहे हैं, ठीक है। चलिए सोनेट नंबर 116 क्या है, love is not time's fool so rosy, uh, rosy lips and cheeks, ठीक है। तो ये इनका है सोनेट नंबर 116। चलिए आगे चलते हैं डियर स्टूडेंट्स। आप लोगों ने आज बहुत जो है चीज़ें देखी हैं, पढ़ी हैं सोनेट के बारे में, ठीक है। चलिए अब मैं कुछ आपको वर्क बता रहा हूँ, ठीक है, इन वर्क से भी क्वेश्चन आपको आएँगे, ठीक है। वैसे, अ, डियर स्टूडेंट्स ये बताइए, ईमानदारी के साथ सभी लोग कमेंट करके बताइएगा जितने लोग भी लाइव जुड़े हुए हैं, ठीक है। ये बताना है कि जो मैंने आप लोग को वीडियो अपलोड करके दिए थे यूनिट 1 में, ठीक है, वो शेक्सपियर के वीडियोस किस किसने एक दो या तीन किसने किसने देखा है। रीता जी बिल्कुल इस डेट पे बिल्कुल कंफ्यूज मत होइए, जो मैंने आप लोग को बता दिया उसे पढ़े रहिए, कभी भी डेट आपसे पूछने वाला नहीं है, ठीक है। अ, अनामिका बोल रही है टेम्पेस्ट और मैकबेथ देख लिया, बहुत बढ़िया, वेरी गुड, एक्सीलेंट अनामिका। और भी जो लोग जुड़े हैं वो बताइए। चलिए अनामिका ब-, तो बता दिया, निधि बताइए, रोहिणी जी बताइए, ज्योति जी बताइए, ज्योति शर्मा जी बताइए, रीता जी बताइए, भारती जी बताइए, रविंद्र जी बताइए, मंडूलाल जी बताइए, बताइए चलिए किसने किसने वीडियो देखे हैं। किसी ने नहीं देखे अनामिका के अलावा, मतलब है ना। सीन सर अच्छा देखा है, ज्योति जी ने देखा है, ठीक है। सर अभी नहीं देखा, रोहिणी जी बोल रही हैं अभी हमने नहीं देखा सर, मैंने पूरे नहीं देखे सर जी, बट, बट एक आध आधा देख लिया है ना। वैसे तो 39 राइटिंग है टोटल, तो सर जी शेयर इनके, अ, सारे इनके प्ले देखने हैं क्या? नहीं नहीं, सारे नहीं देखने, सारे देख के अपन याद थोड़ी रख पाएँगे। जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जो आते हैं परीक्षा में, वही तो आपको देखने हैं। जो मैंने आप लोग को अपलोड कर दिया ना, उसको बस देख लीजिए अच्छे से, ठीक है, उसी से क्वेश्चन आएँगे भी, ठीक है।
चलिए ठीक है, जैसा भी हो आप लोग कर लीजिएगा। देवियों आप लोग को, देवियों और सज्जनों आप लोग को ही पढ़ना है, ठीक है। और कैसे करना है, क्योंकि अगर आप पढ़ेंगे ना तभी आपका क्वालिफाई हो पाएगा, ठीक है। ऐसा मत सोचिएगा कि बिन पढ़े अगर क्वालिफाई होता तो सब लोग कर लेते, है कि नहीं। इसलिए थोड़ा बहुत देखते चलिएगा। इसलिए मैंने आप लोग को बता दिया कि वीडियो अपलोड भी कर दिया है, उनको आप लोग देख लीजिए। उसमें मैंने कुछ विलियम शेक्सपियर के जो पर्सनल मेरे राइटिंग के जो वीडियोस हैं वो भी मैंने डाले हैं, ठीक है। तो विलियम शेक्सपियर के वहाँ पे आपको विलियम शेक्सपियर के के बारे में दो वीडियो और वहां पे मिलेंगे, उनको भी देख लीजिएगा। उसमें कोई चीज अगर मिलेगी तो नोट डाउन कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए आज हम लोग बात करते हैं डियर स्टूडेंट वीनस एंड एडोनियस की, ठीक है। तो इसमें क्या है, ये जो है ये कब लिखा गया, तो ये 1593 में लिखा गया था, ठीक है। ध्यान रखिएगा वीनस एंड एडोनियस को 1593 में लिखा गया था। बहुत ज्यादा आपको इसमें दिमाग नहीं लगाना कि 1594 में तो नहीं था, 1595 में तो नहीं था, या गूगल सर 94 बता रहा है तो क्या करें हम, ठीक है। तो ऐसा अगर कुछ हो रहा है तो इसमें आप बहुत टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है, क्योंकि जिसने भी लिखा है बड़े सोच समझ के ही लिखा है, ठीक है। चलिए इसके बारे में मैं कुछ आपको बता देता हूं कि अगर वीनस और एडोनियस से क्वेश्चन क्या-क्या आपके एग्जाम में बन सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहली बात, it is a non dramatic erotic poem, erotic poem dedicated to Henry Bristow Earl of South South Southampton. तो यहाँ पे सबसे पहले बात मैं आपको बता दूं, ये जो पोएम है वीनस एंड एडोनियस, ये किसके ऊपर, ये गैर नाटकी कैसी है, एरोटिक पोएम मतलब समझते हैं, एरोटिक पोएम मतलब होता है जो काम की दृष्टि से देखा जाए, ठीक है, मतलब आप लोग समझ गए होंगे, ठीक है, सर्च कर लीजिएगा थोड़ा सा, डेडिकेटेड टू हेनरी ब्रिस्टो। और इसको इन्होंने किसके लिए लिखा था भैया, वही डब्ल्यू एच जो है, डब्ल्यू एच उन्हीं के लिए लिखा था, ठीक है। इनको अर्ल ऑफ साउथ साउथ हैम्पटन भी बोलते हैं, ठीक है। तो ये चीज आप लोग को ध्यान देना है। It was printed by Richard Field, ठीक है। इसको किसने प्रिंट कराया था भैया, वीनस और एडोनियस को, तो इसको प्रिंट करने वाले, पब्लिश करने वाले जो व्यक्ति हैं वो रिचर्ड फील्ड हैं। तो इनको आप लोग पढ़ लीजिएगा, हो सकता है एग्जाम में पूछ ले। In the poem goddess Venus is infatuated with the young haunted Adonais. Adonais resist her advance and prefers to go for hunting, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, इस कविता में एक देवी है, देवी क्या नाम है भैया उनका, वीनस नाम है, ठीक है। क्या नाम है, वीनस, ठीक है। वीनस जो है वो एक युवा शिकारी, युवा शिकारी मतलब जानते हैं यंग शिकारी मतलब जो शिकारी शिकार करता है, युवा शिकारी एडोनियस पर मोहित हो गई हैं। कौन मोहित हो गई हैं, एक देवी हैं वीनस, मतलब वो किस पे मोहित हो गई हैं, एक शिकारी एडोनियस पर, ठीक है। एडोनियस उनकी प्रगति का विरोध करता है। एडोनियस जो है वो बोलता है कि भैया आप देवी वीनस आप हमसे बिल्कुल हमको हमसे दूर रहिए, ठीक है, इसका विरोध करता है और शिकार के लिए जाना पसंद करता है, वो शिकार पे चला जाता है, ठीक है। फिर क्या होता है, The next morning she discovered his uh, his body killed by a wild boar and she laments, ठीक है। और अगली सुबह उस, उसे उसका सब मिलता है। किसका सब मिलता है? वही जो शिकार करने गया था, जिसे एक जंगली सुअर ने मार, मार डाला था, और वह विलाप कर रही थी, मतलब वो रोने लगी। मतलब जब कोई अपना एक्सपायर हो जाए जिसको वो बहुत मान रही है, तो फिर क्या होगा, वो विलाप करने लगी, रोने लगी, ठीक है। लेमेंट मतलब होता है दुख, विलाप करना, ठीक है। This epic poem is based on a passage from Ovid's Metamorphosis, ठीक है। तो ये जो महाकाव्य है, मतलब ये महाकाव्य टाइप की पोएम, मतलब बड़ी पोएम है, एपिक पोएम है। तो ये जो पोएम है वो ओविड के मेटामॉर्फोसिस के एक अंश पर आधारित है। मतलब एक कोई ओविड है, ओविड नाम के कोई व्यक्ति हैं या राइटर हैं, उनके उनका जो वर्क है मेटामॉर्फोसिस, उस पर ये जो है पोएम वो क्या है, बेस्ड है। मतलब कहना चाहिए ये कि उन्होंने, ओविड ने एक वर्क लिखा था मेटामॉर्फोसिस, उनके वर्क से एक पोएम इन्होंने बना दी, वो है कौन भैया, विलियम शेक्सपियर हैं, ठीक है। When Venus persuaded Adonais to kiss her, uh, his uh, denies thinking he is too young and cares only for hunting, hunting, ठीक है, ठीक है, बाकी आप लोग समझ लीजिएगा। Adonais is born of palm tree, ठीक है। जो एडोनियस है उसका जन्म जो है ताड़ के पेड़, जो पाम ट्री होता है ना, उससे हुआ था। यहाँ पे यह बताया जा रहा है कि जो एडोनियस है, जो शिकारी नाम का लड़का है, जो शिकारी है, उसका जो जन्म हुआ था वो पाम ट्री से हुआ था, ठीक है। Venus create red flower for Adonis body, ठीक है। और जो वीनस जो है वो एडोनियस के शरीर को लाल फूल से क्या करती है, बनाती है। मतलब जब वो एक्सपायर हो गया तो लाल फूल वगैरह ये वो करके तामझाम, ठीक है। तो ये सिंपल सा देखिए, इस स्टोरी में जो मैंने आपको अभी बताया, इसमें आपको बहुत ज्यादा समझने की आवश्यकता नहीं है। अगर समझना हो तो समझ भी लीजिएगा, बस ये समझ लीजिए कि ये पोएम किसके ऊपर बेस्ड है। तो भैया हेनरी बिस्ट्रोसली के ऊपर बेस्ड है। किसने प्रिंट किया, इसने प्रिंट किया। इसमें कौन है, तो भैया वीनस जो है वो हीरोइन है, एडोनियस जो है वो हीरो है। वीनस जो है वो एडोनियस से प्यार करती है, एडोनियस जो है वो मना कर रहा है, ठीक है। और मना करते हुए वो क्या होता है कि चला जाता है जंगल शिकार करने, क्योंकि ये शिकारी है। और उसे जब वीनस दूसरे दिन मिलती है जंगल में तो वो उसकी डेड बॉडी पाती है, क्योंकि उसको जंगली जो बोर है, उसने जंगली बोर मतलब सुअर, उसने क्या कर दिया है, उसको मार दिया है, ठीक है। तो इस चीज से वीनस जो है बहुत दुख होती है, दुखी होती है। एडोनियस जो है उसका जन्म जो है ताड़ के पेड़ से हुआ हुआ है, हुआ है, ठीक है। और वीनस जो है अंतिम में जब कुछ नहीं कर पाती तो क्या करती है, फूल, रेड फ्लावर से उसको क्या करती है, सजाती है, ठीक है, बॉडी को। चलिए आगे आपको समझाते हैं, बाकी आप लोग बहुत समझदार हैं।
आगे चलते हैं, 1593 में इनका आया था रेप ऑफ रूसी, इसको भी पढ़ लीजिएगा, ज्यादा कुछ इसमें खास बताने को नहीं है, ठीक है। अ, यहाँ पे कुछ क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं क्या कमेंट में, ठीक है। अ, रीता जी बोल रही हैं sir one more question please sir ji, dark age का टाइम पीरियड क्या था? डार्क एज, ये कौन सा डार्क एज है जो अभी मैंने ऊपर पढ़ा है, डार्क लेडी वाला? 50 से 100 ईयर्स या ज्यादा का डिफरेंस है, प्लीज सजेस्टेड। अरे रीता जी चलिए मैं आपको क्लियर कर दूंगा, ठीक है। सर जी डेडिकेटेड करते हैं राइटर अपनी राइटिंग पर, उसमें स्टोरी कुछ और होती है, तो किसी पर्सन को डेडिकेट क्यों करते हैं? देखिए किसी पर्सन को ऐसे डेडिकेट करते हैं नहीं अनामिका, जैसे मान लीजिए मुझे स्टोरी लिखने का मन है, ठीक है, और मेरे साथ एक घटना हो गई, ठीक है, क्या हो गई कि, अ, जब मैं, अ, कॉलेज लाइफ में था उस समय की कोई घटना हो गई, अब उसको मुझे क्या करना है कि मैं लिख कर उसको लोगों तक पहुंचाना चाहता हूँ, ठीक है, तो इस तरह से मैं लिख दूंगा, उस तक लोगों तक भी पहुंच गई, और क्या हुआ लोगों को ये भी नहीं पता चला कि वो मेरी कहा-, कहानी थी, ठीक है, तो ये लोग करते हैं, ठीक है, जनरली ऐसा आप देखेंगे। चलिए आगे चलते हैं। The लेव, the rape of Lucrece 1593 पे आया था। Shakespeare is also called ward of Avon. जो शेक्सपियर जो हैं उनको क्या कहा जाता था, तो वार्ड ऑफ एवन के नाम से जाना जाता है। ये मैंने आपको उसी दिन बताया था। Shakespeare, it is narrative poem of Shakespeare based on theme from Ovid's Metamorphosis. यहाँ पे अगेन ये जो है ओविड्स की जो मेटामॉर्फोसिस, uh, uh, एक वर्क है उसके ऊपर ये जो, uh, लॉन्ग नरेटिव पोएम है द रेप ऑफ लुक्री वो बेस्ड है, ठीक है। It is also the rape of Lucretia, Lucretia by, uh, Tarquin based on an ancient letter story. Tarquin is the son of the Roman king. Lucrece is distressed, uh, and suicide. Her husband and other take, uh, revenge upon Tarquin and drive his, um, drive him and his father from Rome. It is dedicated to Henry Bristol. Again वो डेडिकेटेड किसके ऊपर है, तो भैया हेनरी ब्रिस्टोली मतलब वही डब्ल्यू एच के ऊपर ये क्या है पूरी कहानी, अम, बेस्ड है, ठीक है। इसमें देखिए पूरी कहानी में क्या है, एक लुकरी नाम की लड़की है जिसकी शादी हो चुकी है, उसको एक रोमन राजा का लड़का है जो प्यार करता है, ठीक है, और, अ, अ, किसी कारण से क्या हो जाता है, देन रेप हो जाता है, ठीक है, इन दोनों के, अ, मतलब ये जो रोमन राजा है वो, ऐसा कर देता है, जिसके कारण जो है जो लुकरी का हस्बैंड है वो इस चीज़ से बहुत ज़्यादा दुखी होता है और क्या कर लुकरी जो इस चीज़ से बहुत दुखी होती है और अपने क्या कर लेती है, सुसाइड कर लेती है। और इस चीज़ का बदला लेने के लिए जो उसका हस्बैंड है वो लुकरी राजा का क्या करता है, उससे रिवेंज लेना चाहता है, ठीक है। ये पूरी कहानी है, ठीक है। डेडिकेटेड इसके ऊपर है तो भैया हेनरी ब्रिस्टोसली के ऊपर डेडिकेटेड है, ठीक है। तो यहाँ पे देवी सज्जनों ये विलियम शेक्सपियर के बारे में जितना भी हमने पढ़ लिया है वो बहुत पढ़ लिया है, इतनी चीजें आप लोग जान लीजिए, ठीक है। और बाकी के जो चीजें मैंने आपको वीडियो के माध्यम से बताई हैं वो आप लोग वीडियो के माध्यम से पढ़ेंगे, ठीक है। अभी आप लोग अगर वीडियोस नहीं देख पा रहे हैं तो अभी समय ले लीजिए, दो चार दिन दस दिन का समय ले लीजिए, आराम से उसको देख लीजिएगा। हो सकता है बीच में आप लोग की मैं थोड़ा छुट्टी भी करूं, ठीक है। ये मान के चलिए कि सोलह सोलह सत्रह से दो चार दिन की वहां पे आपको छुट्टी होगी, ठीक है। नवरात्रि का जब लास्ट समय चल रहा होगा, है ना, रामनवमी वगैरह, तो उस समय थोड़ी सी आप लोग की छुट्टी मैं करूंगा दो चार दिन के लिए, तो उस समय भी आप उस बचे हुए पीरियड का जो क्लासेस है उनको देख सकते हैं। जो आप लोग की क्लास छूट गई है और रिकॉर्डेड फॉर्म में अवेलेबल है उनको भी आप देख सकते हैं, ठीक है। और और भी मैं आपको कुछ क्लास अपलोड कर दूंगा, बता दूंगा, तो उनको भी आप लोग देख सकते हैं कम बचे समय पे, ठीक है। और हो सकता है ये अपना जो यूनिट सिक्स है वो समाप्त हो जाए, और जैसे यूनिट सिक्स समाप्त हो जाएगा या यूनिट वन समाप्त हो जाएगा तो मैं आप लोग को कुछ दूंगा क्वेश्चंस एमसीक्यूज करने के लिए, ठीक है। और उनको आप लोग पढ़कर अपना क्या कर सकते हैं और भी अच्छी तैयारी को बना सकते हैं, ठीक है। तो इस क्लास में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास जो यूनिट सिक्स की होने वाली है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्लास में जुड़िए, ज्वाइन कीजिए सभी लोग, ठीक है। Okay sir ji, thank you for for gap, बहुत लोड बढ़ गया है। हाँ, लोड ज़्यादा मत लीजिए, आराम से पढ़िए। अभी एग्जाम डेट जो है बहुत आगे है, ठीक है, डेट अभी क्लियर नहीं है। कुछ लोग ये कह रहे हैं कि जुलाई अगस्त में एग्जाम होगा, कुछ लोग ये बोल रहे हैं कि दिसंबर में एग्जाम होगा, ठीक है। तो आराम से पढ़ते चलिए, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, आप लोग की पूरी हेल्प की जाएगी, पूरे अच्छे से जो मैं जो चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ ना वो अच्छे से पढ़िएगा, ठीक है। क्या आपकी क्लॉज की कोई क्लास है? हाँ, क्लॉज की निधि जी क्लास है, बहुत अच्छी क्लास है, मैं भेज दूंगा आपको। क्लॉज एक बार आप पढ़ लेंगी ना निधि तो आप लोग को बनने लगेगा, ठीक है। हालांकि आपको ऑलरेडी सिलेक्टेड है, ठीक है। यूट्यूब में भी है, यूट्यूब में मैं दे दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। मैं पर्सनली सेंड कर दूंगा आपको, ठीक है, या ग्रुप में आप लोग के कर दूंगा, तो आप लोग भी जिनको क्लॉज समझना है समझ लीजिएगा, ठीक है। तो इस क्लास को यहीं पे ऑफ करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, जल्दी से ज्वाइन कीजिएगा दो चार मिनट के अंदर, ठीक है। चलिए, थैंक यू फॉर वॉचिंग।